दोस्तों, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक के फील्ड पे बिल्कुल नए हैं या फिर उसकी जानकारी चाहते हैं या फिर वो काम करने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो एक बार ज़रूर देख लेना, इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। इससे रिलेटेड काफ़ी सारी कमेंट्स मेरे पास आई थी, तो फाइनली आज मैं वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में एक एक पार्ट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और लास्ट में वीडियो पे एक कमेंट ज़रूर कर लेना, और हाँ, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। लाइक करें ना करें बट शेयर ज़रूर कर लेना, इससे काफ़ी सारे लोगों को बेनिफिट मिल सकता है। अब बात करते हैं टॉपिक की। देखिए, electronics में अगर आप बिल्कुल नए आते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें सीखनी पड़ती हैं, जैसे कि स्टार्टिंग में components को पहचानना, उनकी टेस्टिंग करना और उनके बारे में सही सही जानकारी रखना। मैंने अपने चैनल पर इससे रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस पहले ही अपलोड कर ली हैं, जैसे रेजिस्टेंस को कैसे टेस्ट किया जाता है, डायोड को कैसे टेस्ट किया जाता है, कैपेसिटर को कैसे टेस्ट किया जाता है, उनका क्या काम होता है, डायोड कितने प्रकार के होते हैं, कैपेसिटर कितने प्रकार के होते हैं, सभी से रिलेटेड वीडियो आ चुका है। आज का जो टॉपिक है वो है कुछ components ऐसे होते हैं जिनको हम एक ही डायरेक्शन में लगा सकते हैं और कुछ कंपोनेंट ऐसे होते हैं जिनको हम किसी भी डायरेक्शन में लगा सकते हैं। वही चीज़ें आज हम सीखने वाले हैं। आ, पिछली बार मुझे एक कमेंट आई थी, रेजिस्टेंस को कैसे लगाया जाता है सर्किट पर, उसका भी कोई प्लस माइनस होता है क्या? तो यही बातें हो सकता है आप लोगों के मन में भी हो। रेजिस्टेंस ही नहीं बल्कि बहुत सारे components, डायोड है, एनटीसी है, आईसी है, कैपेसिटर है, तो इस तरीके से बहुत सारे जो components हैं उनको किस डायरेक्शन में लगाया जाता है। क्योंकि एग्जाम्पल के लिए अगर आपको ब, मैं बता दूं, ये जैसे एक कैपेसिटर है, ये वाला इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर है, इसको हम सिर्फ एक ही डायरेक्शन में लगा सकते हैं। अगर हम इसको उल्टा लगा दें, यानी कि उल्टा बोले तो इसके नेगेटिव की जगह हम पॉजिटिव लगा लें तो क्या होगा, बस होगा यही, कैपेसिटर फट जाएगा। वहीं पर कैपेसिटर के बहुत सारे टाइप्स होते हैं। अगर इसके जगह हम दूसरे कैपेसिटर की बात करें, जैसे कि एक बॉक्स टाइप कैपेसिटर है, यहाँ पर लगा हुआ है, देखिए बॉक्स टाइप कैपेसिटर है, इसको अगर हम ऐसे लगाने के बजाय इसको ऐसे करके लगा लें, क्या ये कैपेसिटर फट जाएगा? नहीं, ये नहीं फटेगा। क्या ये पीएफ को हम ऐसे न लगा के इसको इसकी लेग इधर की उधर, उधर की इधर लगा लें तो क्या ये चलेगा या फिर फट जाएगा? तो ये सब इस वीडियो में आपको सीखने के लिए मिल जाएगा। कैपेसिटर नहीं, बहुत सारी जो भी कंपोनेंट वो आपको मैं बता दूँ। अब स्टार्ट करते हैं। देखिए आपको सभी बताऊंगा और smd components का भी बताऊंगा। ये चीज़ें आप लोगों के लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली हैं। अब यहाँ पर बिना स्किप किए इसको आप ज़रूर देख लिया। अब ये जो सर्किट बोर्ड है, इसमें आपको सबसे पहले मैं पहचान थोड़ा सा बता देता हूँ, क्योंकि हो सकता है आप लोगों को दूसरी वीडियो ना देखनी पड़े, इसी में आपको बता देता हूँ।
अब देखिए यहाँ पर ये जो है कैपेसिटर है, ठीक है, ये इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर है, इन पे प्लस और माइनस होता है, यानी कि इनकी एक डायरेक्शन होती है, इनकी एक पोलरिटी होती है। ये देखिए यहाँ पर इस टाइप से पट्टी अगर आपको बनी हुई दिखती है, जैसे कि एग्जांपल के लिए आपको एक कैपेसिटर अलग से दिखा देता हूँ, ये इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर है, तो यहाँ पर ये नेगेटिव की पट्टी है, तो इसके पास में जो लेग आ रही है वो नेगेटिव की है, और यहाँ पर जो लेग आ रही है ये पॉजिटिव की है। तो ये नेगेटिव की और ये पॉजिटिव की। तो ये जब भी सर्किट में लगते हैं, इलेक्ट्रोलाइट जो भी कैपेसिटर होते हैं जिन पे माइनस और प्लस लिखा होता है, प्लस तो नहीं लिखा होता बट माइनस ही माइनस लिखा होता है, तो वो आपका प्लस माइनस उसके लेग होती है। तो इनको सिर्फ इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर को आप सिर्फ एक ही डायरेक्शन में लगा सकते हैं। जैसे कि आ, कोई भी सर्किट आप एग्जाम्पल के लिए कोई भी सर्किट आप ले लीजिए, तो इसके नीचे एक एक इस तरीके से निशान बना हुआ रहता है। देखिए इस तरीके से निशान बना हुआ रहता है, किसी किसी में तो कुछ डिजाइन सा भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा कुछ इस तरीके से, और उसके पास में आपको सी लिखा हुआ मिलेगा। जो भी कैपेसिटर आपको किसी भी बोर्ड पे दिखता है तो वहाँ पर आपको सी लिखा हुआ मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आपको कैपेसिटर के पास ही सी मिले, आपको पीएफ के पास में भी सी मिलेगा। आपको आपको कुछ जो भी कैपेसिटर की श्रेणी में आते हैं, कैपेसिटर की कैटेगरी में आते हैं, उनके पास में आपको सी मिलेगा। जैसे पीला वाला है ना, इसके पास में भी सी लिखा हुआ है, देखिए ये देखिए सी लिखा है, ये भी एक कैपेसिटर का ही टाइप है। तो कैपेसिटर बहुत प्रकार के होते हैं, उनको आपने पहले सीखना पड़ेगा। मैं यहाँ पर बता रहा हूँ आपको। तो यहाँ पर जो कैपेसिटर का ये पॉइंट है, ये इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर का पॉइंट है, और यहाँ पर ज़्यादातर इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर के पॉइंट में इस तरीके से गोल आपको मिलेगा। अब वहाँ पर कितने माइक्रोफैरेड का, कितने वोल्ट का कैपेसिटर लगना है, वो तो बात की बात है, वो तो बात की बात है, वहाँ पर ट्रैक करके पता चलेगा उतने वोल्ट कितने आ रही है, उसी हिसाब से वहाँ पर कैपेसिटर लगने वाला है। लेकिन यहाँ पर जो भी इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर लगेगा उसके उसको हम माइनस पे माइनस और प्लस पे प्लस उसकी लेग को लगाएंगे। गलती से अगर हमने उसको उल्टा लगा लिया तो समझ लीजिए वो कैपेसिटर तत्काल फट जाएगा, तुरंत ही फट जाएगा। कभी भी कैपेसिटर को अगर हम वोल्टेज से ज़्यादा लगा लें और उल्टा लगा लें तो वो कैपेसिटर वहाँ पे फट जाता है। ये तो रही कैपेसिटर की बात। अब आपको एक बार बता दूं, ये नेगेटिव का है, जहाँ पर पट्टी सफेद दिख रही है ना, वो नेगेटिव का है और ये पॉजिटिव का है। तो इस तरीके से नेगेटिव जो है वो आप उस तरफ को रखेंगे, पॉजिटिव को इस तरफ को, इस तरीके से यहाँ पर सोल्डरिंग करेंगे। गलती से ऐसे मत लगाइएगा। तो ये तो रही इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर्स की बात। किसी भी सर्किट में इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर दिखते हो तो उनको उसी डायरेक्शन में लगे जैसे डायरेक्शन वहाँ पर इंडिकेट करी गई है। अब बात करते हैं दूसरे कैपेसिटर की, जैसे येलो वाला है, इसको आप कैसे भी लगाइएगा, यहाँ पर कोई प्लस माइनस का निशान नहीं है, इसीलिए क्योंकि वहाँ पर उसको आप किसी भी तरीके से लगा सकते हैं। जैसे ऐसे लगा लिया, आप चाहें तो उसको इस तरीके से भी लगा सकते हैं। और ये जो है कैपेसिटर है, ये भी कैपेसिटर है, ठीक है, ये भी आपका कैपेसिटर ही है। सी यहाँ पर लिखा ना, सी एट, एट नाइन टेन, ये सब जो लिखे होते हैं ये इसके एक कोडिंग होती है, इसके जो इसके नंबर्स होते हैं उनको कोडिंग यहाँ पर करी गई होती है। तो वो एट नाइन टेन आप छोड़ दो, देखो यहाँ पर क्या लिखा है, सी लिखा है तो वहाँ पर कैपेसिटर है वो। यहाँ पर भी देखिए सी सिक्स लिखा है, यहाँ पर भी कोई ना कोई कैपेसिटर इलेक्ट्रोलाइट होता होगा, क्योंकि वहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर पे इस तरीके से उसकी पोलरिटी या फिर उसको इंडिकेट किया गया रहता है, यहाँ पर नेगेटिव है। ये तो रही इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर के बाद, बाकी आपको येलो वाला एक ये येलो ब्लू ये कैपेसिटर है। वैसे एक सर्किट में और पकड़ लेता हूँ जिनमें कुछ अलग टाइप के कैपेसिटर्स लगे हों। ये देखिएगा, ये डब्बी वाला कैपेसिटर है, ये बॉक्स टाइप कैपेसिटर भी बोलते हैं इसको। ज़्यादातर कैपेसिटर की अगर आपको पहचान नहीं होती है तो कैपेसिटर के ऊपर आप ध्यान से उसके नंबर्स को पढ़िएगा, वहाँ पर आपको वोल्ट और माइक्रोफैरेड जरूर लिखा दिखाई देगा। छोटे वाले में तो आपको नहीं दिख सकता, बट बॉक्स टाइप में आपको दिखाई दे सकता है। देखिए 0.1 माइक्रोफैरेड का एक कैपेसिटर है और ये कितने 275 वोल्ट एसी मैक्सिमम में लग सकता है, या तो उससे इससे कम वोल्टेज आ, आ रही हो तो वहाँ पर लग सकता है। अगर 300 वोल्ट के पास में भी अगर इसको लगा देते हो तो ये फट जाएगा। जहाँ पर कैपेसिटर जितने वोल्ट के लिए रिक्वायरमेंट होता है वहाँ पर उतने वोल्ट का ही लग सकता है। तो यहाँ पर लगभग दो सौ पिचहत्तर लिखा है तो लगभग 270, 260 या 250 वोल्ट के समथिंग यहाँ पर आ रही होगी, उससे ज़्यादा आएगी तो ये कैपेसिटर फट जाएगा। तो ये जो कैपेसिटर है इसको भी आप कैसे भी लगा सकते हैं, आप ऐसे भी लगा सकते हैं, उसको घुमा के ऐसे भी लगा सकते हैं, इसकी लेग इधर उधर भी हो जाती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पर नीला वाला या फिर ब्लू वाला, इसको भी आप कैसे भी लगा सकते हैं। बस इलेक्ट्रोलाइट जो कैपेसिटर होते हैं जिनमें प्लस माइनस लिखा होता है उनका ही सिर्फ डायरेक्शन आपने एक्यूरेट रखना होता है, बाकी अदर का आप बिल्कुल इग्नोर कर दीजिए, जैसे लगाना हो वैसे आप लगा लीजिए। ये, ये रेड वाला है 104 नंबर के, 104, हाँ देखिए 104 नंबर का ज़्यादातर यहाँ पर लगता है। तो 104 नंबर का जो कैपेसिटर है ये कुछ नैनोफैरेड पे होता है, ठीक है, 100 नैनोफैरेड के समथिंग का एक कैपेसिटर होता है। एक होता है आपका माइक्रोफैरेड, उससे छोटा होता है पिकोफैरेड, जिसे आप पीएफ बोलते हो, पीएफ बोलते हो ना, वो होता है पिकोफैरेड। तो ये जो है पीएफ, ठीक है, ये है पीएफ, ये कैपेसिटर ही है, बट इसकी जो स्टोरेज है वो पीएफ में यानी कि पिकोफैरेड में काउंट करी जाती है, इसलिए इसको पीएफ बोला जाता है। ये होता कैपेसिटर, ये यहाँ पर सी, सी टू इसमें लिखा ना, तो इस पीएफ को आप कैसे भी लगा सकते हो। पीएफ आपके ये वाले भी होते, कुछ पीएफ आपको दिखा देता हूँ, चलिए। तो ये भी पीएफ किसी किसी सर्किट में आपको देखने के लिए मिलेंगे, सबसे ज़्यादा सर्किट में यही पीएफ मिलते हैं। इसको भी आप कैसे भी यूज कर सकते हो, आप उसके पॉइंट में ऐसे भी लगा सकते हो, ऐसे भी लगा सकते हो, ये घबराने वाली बात नहीं है क्योंकि इसमें प्लस माइनस नहीं इंडिकेट किया गया रहता है। तो वैसे ही ये जो पीएफ है, और इससे भी छोटा एक कैपेसिटर है जिसकी स्टोरेज को हम एनएफ में काउंट करते हैं, नैनोफैरेड पे, वो यही वाला होता है, नैनोफैरेड वाला, ये वाला। तो इसको भी आप कैसे भी यूज कर सकते हो सर्किट पे। ये तो रही हमारी कैपेसिटर्स की बात। जहाँ पर जैसे कैपेसिटर आपको देखने के लिए मिलते हैं वैसे ही वहाँ पर आप उसी हिसाब से इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर को छोड़ के बाकी जितने भी होते हैं उनको आप कैसे भी यूज कर सकते हो। और हाँ, एसी वाले जो कैपेसिटर जो फैन पे लगते हैं उनको भी आप उल्टा सीधा कैसे भी लगा सकते हो। जैसे ये कैपेसिटर, इसको भी आप कैसे भी यूज कर सकते हो। बहुत सारे कैपेसिटर, तो ये भी कैपेसिटर है, आ, ये भी कैपेसिटर है, ये भी कैपेसिटर है, तो इस सॉरी ये कैपेसिटर नहीं है, ये कैपेसिटर नहीं है, कॉइल है, ठीक है, ये कॉइल है, तो इसको भी आप कैसे भी यूज कर सकते हो। ये तो रही कैपेसिटर की बात। अब बात करते हैं अगले कंपोनेंट की। I hope कि आप लोग कैपेसिटर को अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। अब बात करते हैं अगले कंपोनेंट की, जो मोस्ट यहाँ पर पूछा गया था, रेजिस्टेंस का। देखिए रेजिस्टेंस को आप कैसे भी यूज कर सकते हो। जैसे आपको इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर को छोड़ के अदर कैपेसिटर का बताया ना मैंने, आ, उल्टा सीधा कैसे भी लगा सकते हो, वैसे ही रेजिस्टेंस को आप कैसे भी यूज कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए आपको बताऊं, एक एग्जाम्पल के लिए, ठीक है, आ, ये जो रेजिस्टेंस है, ये जो रेजिस्टेंस है, आ, अगर आपने इस रेजिस्टेंस को देखिए एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ सिर्फ, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए इस रेजिस्टेंस को आपने इन दोनों पॉइंट से निकाला हुआ है और ये पहले इस तरीके से लगा हुआ था, एक सिर्फ एग्जाम्पल के इस तरीके से पहले लगा हुआ था। अब आप, आप बिल्कुल नए हैं, आप बिल्कुल कंफ्यूज हो जाएंगे, यार हमने इस तरीके से निकाला तो अब इसको लगाऊं कैसे। तो इसको आप कैसे भी लगा लो, ऐसे लगाओ, ऐसे लगाओ, कैसे भी लगाओ, रेजिस्टेंस को आप किसी भी डायरेक्शन में लगा सकते हो। रेजिस्टेंस किसी भी टाइप का हो सकता है, रेजिस्टेंस आपका ज़्यादा वाट का भी हो सकता है, कम वाट का भी हो सकता है, और भी ज़्यादा वाट का भी हो सकता है, बड़े बड़े रेजिस्टेंस भी हो सकते हैं। रेजिस्टेंस की पहचान अगर आपको नहीं आ रही है, सर्किट बोर्ड को उठा लो, वहाँ पर आपको आर लिखा हुआ मिलेगा, जहाँ पर आर लिखा हुआ मिल रहा है वही रेजिस्टेंस है। लेकिन कुछ ऐसे कंपोनेंट भी होते हैं जो बिल्कुल रेजिस्टेंस की तरह दिखाई देते हैं, जैसे एक इंडक्टर कॉइल होती है, बिल्कुल आपको इस तरीके से हरी हरी कलर की मिलेगी, उसमें और रेजिस्टेंस में आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे। असल में आपको बताऊं, इंडक्टर कॉइल और रेजिस्टेंस में एक डिफरेंस है उसके शेप का, ठीक है, यहाँ पर शेप का तो डिफरेंस है ही है, उसके बाद आपको वहाँ पर ऐसे ऐसा बिल्कुल रेजिस्टेंस की तरह कोई कंपोनेंट लगा है, उसके बगल में आपको एल लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, एल याद रखिए एल, तो वो आपका कॉइल है। बाकी अगर आर लिखा है तो रेजिस्टेंस, आर बोले तो रेजिस्टेंस, सी बोले तो कैपेसिटर। I hope कि ऐसी चीज़ें आपको पहले कभी सीखने के लिए नहीं मिली होंगी, क्योंकि ये छोटी छोटी जानकारी अगर आप सीख लेते हैं तो आपके लिए हमेशा ये चीज़ें फिर दिमाग में आपके बैठ जाती है और आप और भी अच्छा सीख पाते हैं। और मेरे मेरे को लग रहा है कि आपको इससे भी अच्छी जानकारी और किसी चैनल पर मिलती होगी। सपोर्ट करते रहिएगा। चलिए अब वीडियो को हम कंटिन्यू करते हैं। रेजिस्टेंस के भी आपको बता दिया, कोडिंग को आर करके वहाँ पे दर्शाया जाता है और उसको आप उल्टा सीधा कैसे भी लगा सकते हैं। ये नहीं कि उसमें प्लस माइनस होता है, ऐसा नहीं है, रेजिस्टेंस को कैसे भी आप लगा सकते हैं। अब तीसरा जो कंपोनेंट है वो है डायोड। सभी सर्किट रेजिस्टेंस, कैपेसिटर, डायोड से मिलकर बनते हैं। अब बात करते हैं डायोड की। डायोड भी आपको किसी भी तरीके का, किसी भी शेप का मिल सकता है और डायोड के भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं। फोटो डायोड है, zener diode है, डायोड है। लेकिन एक चीज़ आपको याद रखनी है, जो भी डायोड आपको दिखता है वो आपको उस डायरेक्शन में ही लगाना है जिस डायरेक्शन में डायोड को दर्शाया गया है। डायोड कभी उल्टा सीधा नहीं लग सकता रेजिस्टेंस की तरह। वैसे ही आप एक एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जैसे डायोड के कुछ पॉइंट्स यहाँ पर बने हुए हैं, देखिए। और डायोड के पास में जो डायोड को कोड किया रहता है ना, वो डी करके कोड किया रहता है। देखिए यहाँ पर डी लिखा हुआ है ना, डी, ये आपका डायोड का पॉइंट है। तो डायोड में आपने डायोड को लगाना कैसे है, आपको मैं एक डायोड पहले अलग से निकाल लेता हूँ और उसके बाद दिखाता हूँ। देखिए एक डायोड मैंने यहाँ पर निकाल ली है। अब यहाँ पर डायोड को लगाना कैसे है, देखिए बिल्कुल यहाँ पर डिजाइन भी बना रखा है, चित्र भी बना रखा है, डायोड को लगाना कैसे है। डायोड में एक तरफ को सिल्वर, सिल्वर कलर की पट्टी होती है, एक तरफ को ब्लैक। जो सिल्वर पट्टी है वो अपने लगानी है यहाँ को। ये देखिए, ये देखिए इन्होंने यहाँ पर एक ऐसे निशान बना रखा है ना, तो सिल्वर पट्टी का है। तो सिल्वर पट्टी को उस तरफ को रखना है और ब्लैक पट्टी को इस तरफ रखना है। इस तरीके से आपने डायोड को सोल्डर यहाँ पर करना है। अगर गलती से डायोड को आप उल्टा इस तरीके से लगा देते हैं तो आपका सर्किट ख़राब हो सकता है या फिर डेड हो सकता है, नहीं चल सकता, क्योंकि डायोड एक तरफ से ही यहाँ पर काम करती है फॉरवर्ड वाइज पे। ठीक है, तो इस तरीके से आपको बता दिया मैंने, जो भी डायोड आपको दिखती है बिल्कुल उसी पोजीशन में आपने डायोड को लगाना है। डायोड के आपको बहुत सारे टाइप बता दिए। एलईडी, एक छोटी सी आपने लाइट देखी ना, एलईडी लाइट, वो भी डायोड के ही फैमिली का एक मेंबर है। ये इसको बोलते हैं लाइट इमिटिंग डायोड। इसको भी आप उसी डायरेक्शन में लगा सकते हैं जिस डायरेक्शन में उस बोर्ड पे इंडिकेट किया गया है। ठीक है, तो अगर आप इसको आ, उल्टा लगा देंगे एलईडी को तो क्या होगा, एलईडी नहीं जलेगी। उल्टा लगाएंगे तो जलेगी या सीधा लगाएंगे तो ही जलेगी। तो ये भी डायोड है, ये ब्लैक वाले ये भी डायोड हैं। और आपको पहचान और बता दूं, वैसे आपने डी लिखा हुआ देखा तो वो डायोड ही है, और सर्किट में एलईडी को भी डी करके ही दर्शाया जाता है। और अगला एक और डायोड है ये, ये देखिए ये, ये डायोड है ना, ये 4148 डायोड है, ये स्विचिंग डायोड होता है। ये ज़्यादातर बी सी पाँच सौ सैंतालीस अड़तालीस के पास में लगता है, जो आईसी को फास्ट सिग्नल देने का काम करता है। ये भी डायोड के ही अंतर्गत आता है। आपको लग रहा हो कि ये zener diode है, नहीं दोस्तों, ऐसा ही एक और zener diode होता है, बस उस कुछ नंबरिंग का इसमें डिफरेंस है। जो zener diode होता है उसमें वोल्ट करके दर्शाया होता है, जैसे कि उसकी जो वैल्यू है उसमें वी करके लिखा होता है। जैसे 5 वोल्ट का है तो 5V एंड 12 वोल्ट का है तो 12V, 50 वोल्ट का है तो 50V करके लिखा होता है। बस इतनी पहचान है। और zener diode और 4148 डायोड को भी उसी डायरेक्शन में लगाया जाता है जिस डायरेक्शन में वहाँ पर उसको दर्शाया गया हो। आप गलत डायरेक्शन में इसको नहीं लगा सकते हैं। और zener diode को ज़्यादातर आपको सर्किट में जेड डी, याद रखिए जेड डी करके दिखाया जा सकता है। जैसे यहाँ पर देखिए इस ये जो ये जो 4148 डायोड है उसके पास में जेड डी नहीं लिखा हुआ क्योंकि ये एक नॉर्मल I N diode है, तो इसके बगल में आपको डी लिखा हुआ दिख सकता है, ये एक डायोड ही है। तो ऐसा ही zener diode होता है, सेम ऐसा ही दिखता है, बिल्कुल ग्लास टाइप का होता है, ठीक है, ग्लास इंसुलेटेड टाइप का होता है। तो उसके जो zener diode होता है उसके बगल में आपको जेड डी लिखा हुआ मिलेगा, जेड बोले तो जेनर, डी बोले तो डायोड। तो इसको जैसे आप इसको मैं हटा देता हूँ थोड़ा सा, आपको और क्लोज में दिखाना चाहूँगा। देखिए इसको मैं कट कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आप देखिएगा, ये देखिएगा मैंने जैसे सभी डायोड्स में इंडिकेट किया गया है, तो यहाँ पर ये ये आपका डायोड में सिल्वर पट्टी होता है और इस zener diode जो टाइप के होते हैं उसमें आपको ब्लैक पट्टी मिलेगा। देखिए ब्लैक पट्टी मिलेगा, तो इस ओर को इसको लगाना है इधर पे। इसको आप उल्टा लगा देंगे ये फट सकता है, ख़राब हो सकता है, सर्किट भी आपका ख़राब हो सकता है। तो इसलिए इसको उसी पोजीशन में आपने लगाना है। तो जो यहाँ पर आपको इस तरीके से एक लाइन मिल जाती है, उस तरफ को आपने सिल्वर पट्टी या फिर ये ब्लैक पट्टी लगानी है। ऐसा ही zener diode में होता है। देखिए फोर एट लिखा ना, ये four one four eight diode है। बाकी आपको इसकी कोडिंग भी बता दी। नॉर्मली डायोड को डी, zener diode को जेड डी और एलईडी को एलईडी या फिर डायोड भी वहाँ पर लिखा हो सकता है, डी या फिर लिखा हो सकता है। कुछ फोटो डायोड भी होते हैं, जितने भी डायोड के कैटेगरी में आते हैं सभी को इस तरीके से लगाया जाता है। देखिए वीडियो बोर हो रहा हो तो आप छोड़ सकते हैं, ये सिर्फ नए बंदों के लिए जो सीखना चाहते हैं, क्योंकि काफ़ी लोग वीडियो पे ज्ञान भी दे देते हैं, बोलते हैं कि यार ये चीज़ हमें आती है, क्यों बार बार आप बता रहे हो। ये उन लोगों के लिए वीडियो नहीं है, अभी फिर से मैं कह रहा हूँ। अब बात करते हैं अगले कंपोनेंट की, हाँ ट्रांजिस्टर की। देखिए ट्रांजिस्टर को आप उसी पोजीशन में लगा सकते हैं जिस पोजीशन में वो ऑलरेडी था। ये देखिए आपको ट्रांजिस्टर के पास में ऐसे ही एक इस तरीके, देखिए ये यहाँ पर नहीं है तो यहाँ पर दिखा दिया मैंने, इस तरीके से ट्रांजिस्टर के पास में एक शेप मिल सकती है, उसके बगल में आपको क्यू फोर लिखा हुआ मिल सकता है। फोर बोले, फोर को आप इग्नोर कीजिए, क्यू ट्रांजिस्टर के बगल में आपको क्यू लिखा हुआ मिलेगा। क्यू जितने भी ट्रांजिस्टर हैं सबके अगल बगल में आपको क्यू मिलेगा। आप किसी भी ट्रांजिस्टर को उठा लीजिए, ट्रांजिस्टर के बहुत सारे टाइप होते हैं, तीन चार टाइप के होते हैं। तो एक ट्रांजिस्टर ये है, एक इससे थोड़ा सा बड़ा होता है और एक उससे भी बड़ा होता है। आपको अगर यहाँ पर मुझे दिख जाए तो मैं दिखा दूंगा। ये देखिए, ये देखिए, ये है ना, ये भी एक ट्रांजिस्टर है। असल में ये एक ट्रायक है, ट्रायक, मॉसफेट, आईजीबीटी और आ, ये जितने भी होते हैं ये सभी के सभी ट्रांजिस्टर की फैमिली के एक मेंबर होते हैं। ये सब ट्रांजिस्टर होते हैं, बस इनका नाम अलग-अलग होता है, इनका अलग-अलग काम भी होता है, बट ये आते सभी ट्रांजिस्टर के ही अंतर्गत हैं। ट्रायक, ट्रायक, मॉसफेट और आईजीबीटी, ट्रांजिस्टर, ये सब की कोडिंग को क्यू करके दर्शाया जाता है, क्यू।
याद रखिए इनकी शेप अलग अलग हो सकती है। और भी देखें, हाँ ये ये वाली भी आपने ट्रांजिस्टर देखी होगी, आप इलेक्ट्रॉनिक का काम करते हो तो आपने देखी होगी, मीडियम साइज की है, इसके बगल में भी क्यू लिखा हुआ है, ये भी एक ट्रैक है, तो इसका भी यहाँ पर यूज किसी और चीज़ के लिए किया गया है। ये तो बहुत ही अंदर की बात है, ये आपको धीरे धीरे सीखने के लिए अपने चैनल पर मिलते रहेगा। तो ये चीज़ आपने देख ली। रेजिस्टेंस की कैटेगरी में ये चीज़ आती है, आपको मैं ये चीज़ दिखाना भूल गया, ये देखिए ये भी रेजिस्टेंस की कैटेगरी में आता है। ये जो है ना ये वॉल्यूम टाइप का, इसको प्रीसेट बोलते हैं। और इसका काम क्या होता है, ये वेरिएबल रेजिस्टेंस होता है। जैसे कि भी कोई भी रेजिस्टेंस आपने देखी होगी, ये जो कोई भी देख रहे हैं ना, इनकी एक फिक्स वैल्यू होती है, जैसे कि हंड्रेड के, वन के और टू के, लेकिन इसकी कोई एक फिक्स वैल्यू नहीं होती। बस एक मैक्सिमम जो वैल्यू इसमें लिखी गई है वन मेगा ओम की है। इसे हम घटा के हंड्रेड किलो ओम का भी बना सकते हैं, दो सौ किलो ओम्स का भी बना सकते हैं, दो सौ ओम्स का भी बना सकते हैं। बस ये देखिए, इसीलिए बोलते हैं इसको वेरिएबल। बस जैसे हम चाहें उसकी रेजिस्टेंस को घटा या बढ़ा सकते हैं, मैक्सिमम वन मेगा ओम कर सकते हैं, मिनिमम जीरो ओम्स कर सकते हैं। इतना इसका एक इसका एक स्पेशल ये काम होता है, ठीक है। यहाँ पर आपको वी आर लिखा हुआ मिल सकता है या फिर आर लिखा हुआ मिल सकता है, ये वो बोलते हैं वेरिएबल रेजिस्टेंस। तो इसको आप जैसे इसमें लगा हुआ है वैसे इसमें लगा सकते हैं, इसको उल्टा सीधा कैसे भी नहीं लगाना है, सिर्फ उसी डायरेक्शन में लगाना जैसे ये सर्किट में ऑलरेडी लगा हुआ है। अभी हम कहाँ पर थे, अभी हम थे ट्रांजिस्टर पर। तो ट्रांजिस्टर को हम क्यों करके वहाँ पर पहचानते हैं और ट्रांजिस्टर को जैसे सर्किट में लगाया गया है वैसे ही लगाया जाता है। देखिए आपको थोड़ा सा मैं यहाँ पर दिखाना चाहूँगा, ये जो <clears throat> देखिए ट्रांजिस्टर यहाँ पर है ना, इस तरीके से बना के रखा, बिल्कुल उसी की शेप के हिसाब से बना के रखा हुआ है। देखिए इसको देखिए गोल करके, तो ये गोल हिस्सा इस तरफ को आता है पीछे वाला, और सामने चपटा वाला, ये देखिए कटा वाला इस तरफ को आता है, इस तरीके से यहाँ पर लगता है। अब क्या क्या कंपोनेंट बचे, कैपेसिटर हो गया, डायोड हो गया, ट्रांजिस्टर हो गया, और इसमें क्या क्या बचा और तो कुछ नहीं दिख रहा। हाँ रिले, रिले के लिए भी सेम वहाँ पर उसकी पिन, वहाँ पर पिन आउट बिल्कुल लगा के रखी हुई है, जैसे वहाँ पर होल्स बने वैसे उसकी पिन आउट वहाँ पर रखी हुई है। बेसिकली रिले को कुछ कुछ सर्किट्स में यूज़ किया जाता है, जैसे कि कोई यूपीएस है, इन्वर्टर है, इस टाइप के सर्किट में, तो रिले के लिए जितनी पिन वहाँ पर मिलेंगी उसी हिसाब से वहाँ पर आपको होल्स मिलेंगे सोल्डरिंग करने के लिए। और अगली चीज़ है, ये भी आपको जानना ज़रूरी है, जैसे यहाँ पर एक कनेक्टर के लिए ये पॉइंट दिया गया है, तो कनेक्टर भी आप उल्टा सीधा नहीं लगा सकते, जैसे उसकी उसकी शेप और उसकी डिज़ाइन वहाँ पे बनी हुई है वैसे लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पर कनेक्टर का डिज़ाइन ऐसे दिया गया है, तो यहाँ पर देखिए देखिए इस तरफ को ये कटा हुआ हिस्सा मिलेगा, तो इसको इस तरफ लगाना है आपने, याद रखिए। अगर उल्टा लगा देंगे क्या हुआ, प्लस माइनस गलत डायरेक्शन में चला जाएगा, या फिर जो इसमें वोल्टेज आपकी इनपुट करानी है या फिर यहाँ से आउटपुट लेनी है वो गलत डायरेक्शन में चला जाएगा। तो जहाँ पर एक कनेक्टर के पास में एक कटा हुआ हिस्सा होता है उसको आप इस तरफ को लगाएंगे। ये देखिए ये डिजाइन जहाँ पे दिया गया ना उस तरफ को आप लगाएंगे।
ये रेजिस्टेंस है, ठीक है। आप लोग सोच रहे होंगे ये क्या चीज़ है, तो पास में देख लीजिए आर लिखा हो ना, ये रेजिस्टेंस है, बस ज़्यादा वाट की है, दो वाट की ये रेजिस्टेंस है। तो इसी तरीके से रेजिस्टेंस अलग अलग वाटेज की आती है, कोई छोटी छोटी क्वार्टर वाट, हाफ वाट, एक वाट, दो वाट, तीन वाट, चार, पाँच, सात, दस, बीस, अलग अलग वाटेज की होती है। वो तो सर्किट में लोड के हिसाब से लगती है। सर्किट में लोड ज़्यादा है तो लो उस हिसाब से ज़्यादा वाटेज की लगेगी। बस ओम्स वहाँ पर आपको कम ज़्यादा मिल सकता है, बस वाटेज के हिसाब से रेजिस्टेंस का साइज़ लगता है। अब यहाँ पर लोड ज़्यादा होगा इसीलिए तो यहाँ पर दो वाट का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। तो ये चीज़ आपको कंफर्म करवा दी। हाँ, आईसी का मैंने आपको नहीं बताया, आईसी का भी बता देता हूँ। बेसिकली यहाँ पर जो आईसी लगी हुई है, ये आईसी लगी हुई है ना, तो इसके नीचे भी एक आईसी का डिज़ाइन सा बना हुआ रहता है, एक डिज़ाइन सा बना हुआ रहता है। जैसे कि आ, मैं अभी आपको दिखाता हूँ, फिलहाल आप समझ लीजिए। आईसी के बगल में आपको, सॉरी आईसी के बगल में आपको आईसी लिखी हुई मिलेगी, या इसके नीचे आईसी लिखा हुआ रहेगा। जैसे इसमें लिखा है ना, ये आईसी का पॉइंट है, यहाँ पर भले इन्होंने कुछ और components डाले हुए हैं बाईपास वगैरह करने के लिए शॉर्टकट तरीके से, लेकिन ये आईसी का पॉइंट है, यहाँ पर डिजाइन बना के रखा हुआ है। तो आईसी के पॉइंट में आपको आईसी लिखी हुई मिल सकती है। और ये देखिए, ये जो कटा हुआ हिस्सा है ना, एक यहाँ पर गोल बिंदु है, उसको छोड़ दो, जहाँ पर यू कटा हुआ आपको दिख रहा है यू, बिल्कुल वैसे ही शेप इसके नीचे जो डिज़ाइन बना के रखा ना उसको आपको मिल सकती है। या फिर देखिए इस तरफ को यू होगा तो इस तरफ इस तरीके से डिज़ाइन बना के रखा हुआ है। तो आईसी को उसी शेप में आपने रखना है, बिल्कुल उसी के ऊपर। अगर आईसी को ऐसे लगाने के बजाय ऐसे लगा ले तो आईसी तो ख़राब होगी, सर्किट भी ख़राब या फिर ब्लास्ट हो सकता है। ये देखिए यहाँ पर छोटी वाली आईसी लगनी है, तो आईसी में एक कट का निशान होता है जहाँ पर लिखा गया रहता है कि देखिए ये कट का निशान है, तो उसके जस्ट ऊपर उसी निशान के हिसाब से हम आईसी को बैठाते हैं। आईसी के ऊपर जो यू का निशान है उसी के ऊपर हमने इसको उसी हिसाब से बैठाना है, इसी डिज़ाइन के ऊपर। तो इसको उल्टा सुल्टा सीधा इस तरीके से आपने नहीं करना। ये चीज़ें आपको मैंने बता दी हैं। और कुछ अदर components का भी आपको बता दूंगा। हाँ, अभी वीडियो मत छोड़िएगा, अब अभी आपको मैंने smd components का भी बताना है, क्योंकि ये भी बहुत ज़रूरी आपके लिए हो सकता है। अगर मैं आपको कुछ अदर components की बात करूँ, जैसे कॉइल, कॉइल भी बहुत सारे सर्किट में देखने के लिए मिल सकती है। देखिए ये पहले एनटीसी का बता देता हूँ। एनटीसी और पीटीसी आपको बहुत सारे सर्किट में मिल सकता है। ये थर्मिस्टर होते हैं, इनकी रेजिस्टेंस इनकी हीटिंग के हिसाब से चेंज होते रहती है। अगर ये एनटीसी, एनटीसी क्या होता है ना, अगर इसको थोड़ा सा गर्म कर लो इसका रेजिस्टेंस घट जाता है, पीटीसी को गर्म कर लो उसका रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। ये सर्किट में एक एज ए प्रोटेक्शन लगाए जाते हैं। तो जो एनटीसी होता है ना, एनटीसी को भी आप किसी भी डायरेक्शन में लगा सकते हो। जैसे कि इसकी ये लेग यहाँ पर लगी है तो ऐसा नहीं है, इसको इधर से इधर भी इसकी लेग लगा सकते हो, इसको ऐसे घुमा के भी आप लगा सकते हो एनटीसी को और पीटीसी को। और एनटीसी के पास में आपको एनटीसी लिखा हुआ मिल सकता है। असल में यहाँ पर एक कॉइल लगनी थी, ठीक है, एक कॉइल लगनी थी, यहाँ पर देखिए एल लिखा हुआ है, कॉइल का यहाँ पर डिज़ाइन बना के रखा हुआ है, बट यहाँ पर इन्होंने एनटीसी को दे दिया है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, चलता है।
वो इन्होंने अपने हिसाब से डिज़ाइन उसको किया गया है, अपने हिसाब से कंपोनेंट को बिठाया है। और एक कॉइल और होती है, यहाँ पर आपको एक सर्किट में दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, ये है कॉइल, ये वाली आप देख रहे हैं, ये देखिए ये है कॉइल। यहाँ पर असल में इन्होंने एल लिखना था, गलती से उन्होंने टी करके लिखा हुआ है, ठीक है, टी करके लिखा हुआ है, बट यहाँ पर इन्होंने एल लिखना था कॉइल के पास में। जो भी कॉइल होती है उसके पास में एल लिखा हुआ रहता है, और ट्रांसफार्मर जो होता है उसके बगल में टी लिखा होता है। देखिए टी लिखा है ना। तो यहाँ पर आपको बता दूं, कॉइल को आप कैसे भी लगा सकते हैं, ऐसे लगाइए, भले ऐसे लगाइए। कॉइल में दो लेग होती हैं, दो लेग होती है कॉइल पे, ऐसे ऐसे आप लगा सकते हैं। आपको कॉइल के बहुत सारे टाइप्स होते हैं। ज़रा एक और कॉइल आपको मैं दिखा देता हूँ, एक कॉइल आप दिखा देता हूँ। ये आपका ड्रम टाइप की कॉइल है, देखिए इस टाइप की कॉइल है, और इसके अंदर इस टाइप की वायर होती है। आपको बता दूं कॉइल के अंदर इस टाइप की वायर होती है। तो ये भी कॉइल है। इसके जस्ट बगल में क्या लिखा है आपको दिखा देता हूँ, देखिए ध्यान से देखिए, आप नोट भी करते रहिए, अगर आपको याद नहीं होता तो कॉपी में नोट कर लीजिए कि कॉइल की कोडिंग क्या होती है, ट्रांसफार्मर की कोडिंग क्या होती है, कैपेसिटर रेजिस्टेंस की कोडिंग क्या होती है। सर्किट में एल लिखा हुआ ना, एल बोले तो कॉइल, एल का मतलब कॉइल नहीं है, कॉइल का मतलब तो सी से होता है, बट यहाँ पर आपको यहाँ पर देखिए एल लिखा हुआ मिलेगा, कॉइल के अगल बगल में आपको एल लिखा हुआ मिलेगा। मैंने कोई कोर्स नहीं किया, बट आपको मैं बेटर से बेटर चीज़ समझाने की कोशिश करूँगा। हो सकता है कुछ गलतियाँ मुझसे भी हों, बट कोई चीज़ अगर मेरे से थोड़ा सा इधर उधर हो जाती है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ऐसा नहीं कि मेरी ही जिम्मेदारी है, आप लोगों की भी थोड़ी जिम्मेदारी है कि आप लोग थोड़ा सा मुझे भी बताएं। गलतियाँ सभी से होती हैं और उसका सोल्यूशन आपस में कम्युनिकेशन से ही हो सकता है। अगर एग्री हैं तो लाइक मार दें। हाँ, तो यहाँ पर ये देखिए कॉइल की कोडिंग को एल करके लिखा रहता है, तो ये भी कॉइल है और ये भी कॉइल है। देखिए इसके अंदर इसको मैं छीलूंगा तो इसके अंदर कॉइल मिलेगी। और ऐसे ही आपको मैं एक ये दिखाता हूँ, ओ ये देखिए, ये देखिए ट्रांसफार्मर की शेप में है ना, असल में ये एक कॉइल है। देखिए ये एक कॉइल है, इसके बगल में देखिए ना क्या लिखा हुआ है, ये देखिए क्या लिखा हुआ है। अगर ट्रांसफार्मर होता तो टी लिखा रहता। काफ़ी सारे लोग उसको ट्रांसफार्मर बोलते हैं। कॉइल में अक्सर मैं ज़्यादातर कॉइल में आपको दो लेग देखने के लिए मिलती है, दो लेग देखने के लिए मिलती है। इसके नीचे जस्ट आपको देखिए दो लेग हैं। देखिए एलईडी बल्ब को मैंने कुछ दिनों पहले बाईपास किया हुआ था। अगर आईसी ख़राब हो जाती है तो आप सिर्फ एक इन दोनों कंपोनेंट की मदद से अपने एलईडी बल्ब के ड्राइवर को रिपेयर कर सकते हो, उसको ज़रूर देख लेना। तो यहाँ पर ये एक कॉइल है, ट्रांसफार्मर मत समझिएगा। उसके बगल में एल लिखा हुआ है। बस अगर आपको एल लिखा हुआ नहीं मिलता है तो उसको उसकी लेग को आप देखिए, उस हिसाब से आप उसको देख लीजिए। कॉइल में ज़्यादातर आपको दो लेग मिलती हैं। और भी आपको एक दो चीज़ और दिखाता हूँ। ये देखिए, ये सर्किट देखिए, ये भी आपकी कॉइल है। ये देखिए ये भी कॉइल है। इसके बगल में आपको एल लिखा हुआ मिलेगा। देखिए लिखा हुआ है एल, इसके जस्ट अंदर पढ़ेंगे, शायद आपको दिख रहा है नहीं दिख रहा है, अंदर देखिए, इसके अंदर देखिए, कैसे दिखाऊं आपको, पूरा components निकालना पड़ेगा मेरे को। देखिए एल लिखा हुआ है ना, शायद दिख रहा है तो अच्छी बात है, एल, तो इसके नीचे एल लिखा हुआ है। ये एक कॉइल है और ये भी कॉइल है, देखिए इसके अंदर लिखा हुआ है एल करके। तो ये सभी के सभी कॉइल है जो इस टाइप की मैंने आपको बताई। बाकी तो वहाँ पर components में कोडिंग लिखी होती है, उसके द्वारा भी आप समझ सकते हैं। अब लगे हाथ एक और components की हम बात कर लेते हैं, वो है ऑप्टोकपलर। जब सभी components के बारे में मैंने बता दिया, और ये क्या चीज़ है आपको मैं बताना चाहूँगा। ये एक कॉइल है, इसके नीचे देखिए, देखिए कॉइल का आ, लिखा नहीं है बट कॉइल का निशान बना के रखा, कॉइल का निशान इस तरीके से बनाया होता है। तो यहाँ पर भी ये एक कॉइल ही है, ठीक है। ये एक कॉइल है, इस तरीके के शेप में आपको मिल सकती है, हरी ब्लैक कलर की। उसको अंदर आप फोड़ के देखेंगे तो कॉइल ही निकलेगी। तो ये चीज़ बता दी। और कुछ कॉइल ऐसी भी हो सकती है, देखिए यहाँ पर देखिए ये है कॉइल, ये है कॉइल ब्लैक कलर की, ये भी कॉइल ही है। और ये तो डायोड है क्योंकि इसके नीचे भी डायोड लिखा है और एक डायोड का सिंबल भी बना के रखा हुआ है। ये देखिए डायोड का सिंबल है। तो आपको मैंने क्या बोला, कॉइल को आप किसी भी डायरेक्शन में लगा सकते हैं। जैसे ये भी एक कॉइल है तो इसको भी आप किसी भी डायरेक्शन में लगा सकते हैं। बस आपने डायोड, कैपेसिटर और आईसी और ऑप्टोकपलर और ट्रांजिस्टर, यहाँ पर इतने components है, और zener diode और डायोड, इनको उसी पोजीशन में लगाना है जैसी पोजीशन में वो ऑलरेडी थे या फिर उसको दिखाया गया है। इनको अगर आप गलत लगाते हैं तो आपका सर्किट ख़राब हो जाएगा। आपको दोबारा बता रहा हूँ, आप ध्यान से इस वीडियो को दोबारा भी देख लेना, अगर जल्दबाजी में देखी हो तो दोबारा भी देख लेना। तो अब बात करते हैं ऑप्टोकपलर की। तो ऑप्टोकपलर को भी आप उसी डायरेक्शन में लगाएंगे जिस डायरेक्शन में उसको इंडिकेट किया गया है। देखिए यहाँ पर एक पॉइंट दिया गया है, तो यहाँ पर इसके निशान के नीचे भी एक पॉइंट, यहाँ पर पॉइंट तो नहीं दिया है, बस यहाँ पर देखिए इसकी एक लेग अलग से यहाँ पर थोड़ा सा यूनिक दे दिया इन्होंने वाइट करके, तो इस तरफ को यहाँ पर ऑप्टोकपलर के पॉइंट से मैच करके इस तरफ लगाना होगा। या फिर ये देखिए एक एरो दे दिया गया है, तो इस पॉइंट को आप एरो से मैच करके इस तरफ लगाएंगे। अगर इसको ऐसे करके लगा दे तो, तो आपका ये सर्किट एक सेकेंड में ही डेड हो जाएगा, क्योंकि ऑप्टोकपलर का जो चारों लेग है दो दो का अलग अलग काम होता है। ये मैंने बहुत ही आ, पहले आपको बता के रखा हुआ, नहीं देखी तो वीडियो देख लेना। और जितने भी components हैं सभी से रिलेटेड वीडियो डिस्क्रिप्शन में या फिर आपको एंड स्क्रीन पे दे दूंगा, उन सभी को देख लेना, तभी आप और भी ज़्यादा सीख पाएंगे। अभी एक जो यूनिक सा एक components मुझे दिख रहा है, वो शायद आपने देखा होगा नहीं होगा, बट आपको दिखा देता हूँ। ये नीले कलर का, ये क्या चीज़ है? ये एक डायोड है, ये एक डायोड है, ठीक है। ये भी डायोड है, इसको भी उसी पोजीशन में लगाएंगे जिस पोजीशन में ऑलरेडी लगा हुआ था। और ये भी एक वही डायोड है, आपको बोला था। इसके नीचे देखिए डायोड का यहाँ पर सिंबल बना के रखा हुआ है, ये एक डायोड है, तो इसको भी उसी डायरेक्शन में लगाएं जिस डायरेक्शन में ऑलरेडी था। यहाँ पर दिया भी गया है इसका इसका इंडिकेट, ये देखिए।
तो देख के ही पता चल जाता है कंपोनेंट की पहचान यहाँ पर पता चल जाती है। समझ गए? वीडियो बहुत लंबी होती मेरी और सीखने वालों के लिए मज़ेदार होती है, नहीं सीखने वालों वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बोरिंग वीडियो होती है। बाकी वो आप पे डिपेंड करता है आप सीखने वाले हैं या फिर बोर होने वालों में से। अब यहाँ पर सभी का सभी बता दिया। अब चलते हैं एसएमडी कंपोनेंट की तरफ। अब सभी को बताता हूँ, जैसे zener diode एस एम बड़े वाले zener diode में लैग होती है तो एसएमडी कंपोनेंट में आपको देखिए यहाँ पर इस तरीके से जीनर मिल जाएंगी। देखिए zener diode मिल जाएंगी। तो zener diode या जो four one four eight diode है सेम एक जैसी दिखती है, बस उसके अंदर जो कोडिंग लिखी होती है उन्हीं का डिफरेंस होता है। देखिए इनमें भी एक तरफ को ब्लैक एक तरफ को रेड लगा हुआ है, तो इनको भी आप इनको भी आप उसी पोजीशन में लगाएंगे जिस पोजीशन में इंडिकेट किया गया है। डायोड को, zener diode को या फिर किसी भी डायोड को आप गलत पोजीशन में नहीं लगाएंगे। बाकी ये जो इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर है इनका आपको बता दिया प्लस माइनस इसका देख के लगाना है। जैसे कि ये देखिए आपको यहाँ पर माइनस रखना है, इस लेग पे प्लस रखना है। देखिए इस तरीके से डिजाइन जहाँ पे बना हुआ है वो माइनस का होता है। और क्रिस्टल को भी आप वैसे, क्रिस्टल का तो क्या होता है हिसाब किताब, आप क्रिस्टल को किसी भी पोजीशन में डाल सकते हैं। और ये आईसी है, आईसी का तो मैंने बता दिया, एक पॉइंट यहाँ पर दिया गया है। जैसे कि बड़ी आईसी में आपको you cut मिलेगा और इसमें आपको एक पॉइंट मिलेगा, इसके नीचे आपको ऐसे ही एक पॉइंट मिलेगा, उसी हिसाब से आप इसको रख के सोल्डरिंग मारेंगे। और बाकी एसएमडी जो रेजिस्टेंस होते हैं, देखिए मोबाइल पे जो एसएमडी रेजिस्टेंस होते हैं वो ब्लैक कलर के होते हैं, उन पे कुछ भी 102, 103, 104, 105 नहीं लिखा रहता, बट उससे थोड़ा सा बड़े वाले उनमें लिखा तो रहता है कम से कम 103, 103, 105, बासठ है। ये रेजिस्टेंस है, इनको आप किसी भी पोजीशन में लगा सकते हैं। अब जो एसएमडी कंपोनेंट वाला जो बोर्ड होता है उनमें कैपेसिटर में एक खास बात होती है, उनमें इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर वाला हिसाब नहीं होता है। हाँ, जहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर मिल रहे हो वहाँ पर तो इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर आप उसी पोजीशन में लगाएंगे, बट जितने भी आपको ये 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 येलो वाले और डार्क येलो वाले आपको कैपेसिटर दिख रहे हैं, देखिए ये वाले कैपेसिटर हैं और ज़्यादा थोड़ा जो, जो ज़्यादा डार्क हैं वो आपके पीएफ हैं, ये पीएफ है और ये ये वाले कैपेसिटर है। देखिए बहुत ज़्यादा डार्क है तो पीएफ है और ये वाला आपका कैपेसिटर है, ठीक है। ये जितने भी यहाँ पर कैपेसिटर आपके लगे हुए हैं वो जो कैपेसिटर है आप किसी भी पोजीशन पोजीशन में इसको लगा सकते हो। ऐसे अगर नहीं लगा है तो आप उल्टा करके भी लगा सकते हैं आप, क्योंकि इसमें बिल्कुल भी इतने छोटे होते हैं कि नंबरिंग यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं होती है, तो इनको आप कैसे भी पोजीशन में लगा सकते हो जो ये वाले कैपेसिटर्स हैं। और ये रेजिस्टेंस को भी आप कैसे भी लगा सकते हो और जीनर को आप वैसे लगाएंगे जैसे हमेशा लगा हुआ रहता है, जेनर को, वेरिस्टर को, और इसको तो आप किसी भी पोजीशन में लगा सकते हो, कोई ये क्रिस्टल को। अब थोड़ा सा आपको एस एम डी ट्रांजिस्टर के बारे में भी बता देता हूँ। एस एम डी ट्रांजिस्टर है, मोसफेट है, तो ये आपको नहीं बताया तो चलिए बता देता हूँ। ये देखिए ये आपका ट्रांजिस्टर है, इसके में भी आपको देखिए तीन लेग होंगी, एक दो ऊपर है एक, इसमें देखिए एक दो ऊपर है एक। तो ट्रांजिस्टर के बगल में आपको क्यू मिलेगा और मोस्फेट के बगल में क्यू मिलेगा, ट्रैक के बगल में क्यू मिलेगा। जो भी ट्रांजिस्टर के मतलब परिवार के फैमिली के सदस्य हैं उनके उनके बगल में आपको क्यू मिलेगा। तो ये एसएमडी ट्रांजिस्टर है। इसके लिए तो यहाँ पर इसी डायरेक्शन में लगाने लगाने को बनता है, क्योंकि इसके शेप बिल्कुल ऐसे ही बनी हुई रहती है। तो इसको भी आप उसी डायरेक्शन में लगाएंगे जिस डायरेक्शन में ऑलरेडी था। बाकी आप ये जो कैपेसिटर है, रेजिस्टेंस है एसएमडी में, इनको आप कैसे भी लगा सकते हो, किसी भी पोजीशन में लगा सकते हो। और उससे बड़ा एक और ट्रांजिस्टर होता है, ठीक है, रेगुलेटर ट्रांजिस्टर, ये देखिए ऐसा भी थोड़ा सा बड़े साइज का ऐसा होता है ट्रांजिस्टर रेगुलेटर, ठीक है, मॉसफेट। तो इसको भी उसी पोजीशन में लगाएं जिस पोजीशन में ऑलरेडी था। और यहाँ पर जो ये आपके कॉइल है, इसके लिए तो नीचे शेप बनी होती है, अगर शेप नहीं बनी है, दो लेग इसमें नहीं मिल रही है, तो आप इसको भी कैसी पोजीशन में लगा सकते हो। ये भी कॉइल है, इसको भी आप कैसी पोजीशन में लगा सकते हो। हाँ, थोड़ा आपने इन आईसीज का ध्यान देना पड़ेगा, जो आईसी जैसे लगी है वैसे ही आपको इंस्टॉल करनी होंगी। इसके यहाँ पर एक पॉइंट होता है, गोल पॉइंट, और नीचे भी एक गोल पॉइंट मिलेगा, उन दोनों को मैच करके उस हिसाब से लगाना है। और इस आईसी को भी लगाने के लिए आपने इसके पॉइंट को मैच करना पड़ेगा। ये सब मैंने बता रखा अपनी सभी वीडियोज़ में, लगभग हमारे चैनल पर 600 से ऊपर वीडियो है, एक एक टॉपिक पर वीडियो है। जो टॉपिक समझ में नहीं आता सर्च मारो, ऊपर लिख लो रजिस्टर, आगे लिख लो मेरे चैनल का नाम techno mitra, यूट्यूब पे सर्च मारो, आपको वो टॉपिक पे वीडियो मिल जाएगी। और एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा, रेजिस्टेंस और कॉइल दो ऐसे कंपोनेंट हैं जिनकी पहचान करना बहुत मुश्किल हो जाता है कभी-कभी। अब आपको मैं बताना चाहूँगा, जो रेजिस्टेंस होते हैं उनमें तो रेजिस्टेंस की नंबरिंग वहाँ पर लिखी हुई है, लेकिन इससे भी छोटे रेजिस्टेंस होते हैं मोबाइल पे, उनकी नंबरिंग नहीं लिखी होती है रेजिस्टेंस की, ठीक है। मोबाइल पे आर भी नहीं लिखा रहेगा आपको किसी भी इस, अब इसमें देखिए आपको किसी भी कंपोनेंट के आगे आर, सी या फिर एल इस टाइप से या फिर क्यू नहीं लिखा मिलेगा, क्योंकि बहुत छोटे-छोटे और बहुत ही हल्के जो आपके बोर्ड होंगे या फिर बहुत ही माइक्रो बोर्ड होंगे, जैसे मोबाइल के बोर्ड में बिल्कुल भी नहीं लिखा रहता, वहाँ पर आपको अच्छी तरीके से ढूंढ के जानकारी लेके लगाना होता है। रेजिस्टेंस और कॉइल बिल्कुल एक जैसी दिखती है इन बोर्ड पे और मोबाइल बोर्ड पे। अब आपको बता दूं, जो मोबाइल के बोर्ड होते हैं उसमें रेजिस्टेंस में नंबर नहीं लिखा होता है और कॉइल पे भी नंबर नहीं लिखा होता है। सेम वो ब्लैक कलर की आपको देखने के लिए मिल सकती है, बस डिफरेंस इतना होगा रेजिस्टेंस थोड़ा सा साइन करेगी और कॉइल खुरदुरी होगी, बिल्कुल सूखी सूखी टाइप की होगी, दोनों ब्लैक, लेकिन आपको वो आपको थोड़ा सा शाइनिंग करते हुए रेजिस्टेंस मिलेगी, इतना आप याद रखिएगा। तो रेजिस्टेंस और कॉइल को किसी भी डायरेक्शन में आप लगा सकते हैं। बेसिकली मैंने सभी components के बारे में आपको जानकारी दे दी और आपने बहुत कुछ यहाँ पर सीखा होगा। अगर आपको इतना सा भी सीखने के लिए मिला हो तो वीडियो पे कमेंट ज़रूर करना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना और शेयर ज़रूर करना। बाकी आप चाहें तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, मैं खुद नहीं बोलूँगा, पसंद आएगा तो खुद आप सब्सक्राइब भी कर लेंगे। तो वीडियो को यहाँ पे एंड करता हूँ। अभी और भी कुछ सीखना चाहते हो तो कमेंट करके अपना छोड़ देना, बाकी मैं कल परसों वीडियो भी दे दूंगा। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।